इस तरह जो सूरह आराब सूरह नमबर साथ आयद नमबर पच्पन में फरमाया कि अपने रब को आजी जी और चुपके-चुपके से बुकारो और उसे हच्से बढ़ने वाले पसंद नहीं है एक उसूल हो और यहां पर बताया कुरान के अंदर अब लोग जो है इसके अंदर यहां तो यह बता है लेकिन अब हम यहां देखते हैं कि लोग जो दुआ के लिए जाते हैं कई इस्तिमा होते हैं हमारे यहां पर बड़े-बड़े इस्तिमा होते हैं वो इस्तिमार साथ दिन से चल रहा है दस दिन से चल रहा है लेकिन वो बोले नहीं आखरी में जाएंगे दुआ में शामिल होने जाएंगे अब वो कई किलो मेटर का सफर करके सिब दुआ में जा रहा है वो दुआ जा गो सुनता और एक क्या हजरत ने दुआ की तीन घंटे दुआ के अजरत ही तो दुआ के लिए वो सफर कर रहे हो जा रहे अब लेकिन यह कि कुरान केता है कि दुआ मांगो खूफिया चुपके चुपके से और हद से आगे मत बढ़ो वो पसंद नहीं है अल्लाव तो खूफिया मांगने को कहा गया तो जरूत क्या है कि तुमारी जरूत है तो खामोशी में कहो अल्ला से दिल में ही कहो वो तो दिल के राजों को जानता उसके लिए जुबान की भी जरूत नहीं आप दिल में कहो तो सुनेगा तो उसके बाद में ये फिर जो है ये ड्रामा दुआ का ड्रामा भी आजकल ऐसा ही हो गया जिससे इस्तिखारा का ड्रामा है टीवी के उपर बेट कर लोग इस्तिखारा बता रहे हैं फला अमल बता रहे हैं और ये दुआ का ड्रामा भी ऐसी हो गया ये भी एक तरह से ड्रामा है जिसके अंदर जो लोग दुआ के लिए जाते हैं तो दुआ अगर तुमको कुछ चाहिए, तो तुम्हें खुद को मालूम है, दूसरा उसकी कीफियत नहीं मांग सकता, आप दूसरे से कहें, के हजरत मेरे लिए आप दूआ कर दी, मेरे लिए परिशानी है, लेकिन वो केफियत नहीं ला सकता है, वो सिब कह सकते हैं कि अल्द इसके लिए इसके भ использ में दूआ करता हूँ, कबूल कर लिए। लेकिन उसको जो अंदर जो तरफ है दूआ का तालूक दिल से है उसके दिल में जो तरफ है वह तरफ दूसरे पैदा नहीं हो सकती है। दर्द एक आदमी का, दूसरा आदमी मेसुस नहीं कर सकता है, जिसको दर्द हो रहा है, एक आदमी कर आप मेरा पेट दुख रहा है, तो दूसरा कहता है, उसकी शेकल देख के हो मालूम कर सकता है, उसकी एक्स्पेशन से कि हाँ, बहुत दुख रहा है, बहुत दुख रहा है लेकिन क्या उसके दर्द को मेसूस करता है नहीं कर सकता पांच परसेंट भी मेसूस नहीं करेगा ज्यादा गनरम दिलोगा तो उसके दर्द को देखकर रोने लग जाएगा खुद लेकिन उसका दर्द तो मैंसे उस नहीं कर सकता तो दर्द उसके अंदर है तो वो खुद दूआ करें अल्ला से दूसर से कहने से क्या होगा वे इस दर्द से थोड़ी दूसरा उसके दूआ मांग सकता उसके मसाइल को नहीं कर सकता तो एक उसकी जो खुद मांगेगा तो उसकी केफेता लोगोगी बजाए वो दूसरे से तो खुद की परेशानी हम खुद जानते हैं दूसरा कैसे जानेगा तो खुद करीब है और वो के भी रहा है कि अल्ला करीब है उसके बाद फी दूसरे से कह रहा है कि तुम मांगे और नेक मांग सकते हैं मना नहीं है कि किसी से कहीं नहीं का आप यह तो हम कहते रहे तो हमारा तक्या कलाम हो गया जैसे जुदा होए दुआ में याद रखना मेसेज भी चलते रहते हैं दुआ में याद रखना बात खतम हो गई दुआ में याद रखना केते रहते हैं अब दुआ में याद रखना है तो फार्मलेटी हो गई कोई याद नहीं रख रहा होगी और ना आप याद रख रहे हैं कोई नहीं रख रहा है बोल जाते हैं वह उदर पलटा इदर पलटा बात खतम होगी कोई याद नहीं रख रहा है गलती से भी मेरी समझता हूँ कि कुछ होंगे लोग लेकिन मैं नहीं समझता हूं कि सो में से निन्याणों लोग भी कभी ऐसे हों किया है और जिजिसने मुझ से काना दौा में याद रखना अल्ला जो जो उनके अच्छी चीजे हों उनके सब कबूल कर लेना कहा कि किसी नास तर नहीं कहा बस किये रहे हैं जुमलेबाजी चल रही दौा में याद रखना दूसरे नेक कोई आदमी आप उससे कह सकते हैं मना नहीं आप कह सकते हैं क्योंकि अल्ला के रसुल्ला सल्लम के पास में भी कभी कभार साबा आते थी लेकिन कभी कभाis हबा के तृलुक से नहीं मिलता नहीं तो हुमान को बहुत सरी रिभायत मिलती है आपको बहुत कम चंद रिभायते मिलेगी जिसके अंदर आपके आके का कि अला करसुम एक तौंअब को मिलता है अन्धी या शक्स था तो उनने आकर कहा था, था अला, पर लेकिन तू भी करूँ यहरूर्ष बताया है, क्योंकि जहाँ अल्ला प्रसुलिए बताया है, देखो, मैं भी करता हूँ, लेकि साथ में तुमें भी करना होगी, मदद कर तू सचदों के जरिये से तो यानि कि दूआ के लिए एक और वसूल महासे मिलता है कि सज्दों के तरी यानि कि नमास पढ़के दूआ आप में आंगी जाए ये भी वसूल है कि आप नमास पढ़के फिर अपर असके रब की तारीफ बयान करके पर इससे दूआ मांगे तो आपके बारे मालूम भी होना चीडिया बस आप कि देए थे तो उससे बात नहीं होगी अप फुद मांगेंगे तो बात होगी और वह भी अक्यले में मांगे अगर दूसरें भी किये रहे हैं तो उसको भी चाहिए कि वह आके लिए मांगना और इत्ती दौवा मांगरहा here क्योंगे लाह ने कहा हिए अब इस्तिवाई मांग रहे हैं, सब के सामने वो नाम की पड़्चिया आगी, लंबी लिष्ट, वो लिष्ट में से नाम पढ़ते जा रहे हैं, अब्दुला, रज्जा, पाला, ये, अल्ला इसकी भी कपोल का, इसकी भी कपोल का, वो लिष्टे चले ही जा रही है, फिर लंबी लंबी दुआ मांगता हो, तो उसका ज्यादा हो हो जाता है, अब उसके बाद उस जित्तार लंबी दुआ करेगा, रुद्वा भी बढ़ेगा, और नजराना भी बढ़ेगा, दोनों कामों, नजराना भी बढ़ेगा, लिफा भी आएंगी बड़े-बड़े- कर दी जा रही है फिर उसके अंदर पुकार रहे हैं रभ को फिर रो रहे हैं रोला रहे हैं मतलब उनको अब वो उसके अंदर वो बैठा वा जाके किसी को बिढ़ा दिया अंजार को ले दुआ होगी रो वो रोने के लिए अब वह नहीं इसले नहीं रो रहा है कि उसको रभ क पीडिया तो देखके रोने लग जैसे खरम में देखिया जब माँ पर तरावी होती है तो उसका लाई बाता है टेवी के उपर देखा हो इसके अंदर अब वो उसके अंदर जो इंडोनेशा वाला वो भी रो रहा है, इंदुस्तान का भी रो रहा है, बांगलादेश का भी रो रहा है, अब यहां से गए, मदरा से, चन्ने से, वो किसी को समझ में रहा है, वो तो अरभी में किरात कर रहे है, और उनको समझ में आरी वा बात तो, कि क्या उसका रब के रहा है और उनको समझ वाहरी तो वो रो रहे अब ये बाकी भी रो रहे है इनको समझ में इगनी आ रहा है तो क्यों रो रहे है वो उनकी आवाज को सुनकर रो रहे है तो असल लिए कि रोनी किफियत नहीं हो वो इसी नोटन की होती है और जिसके अंदर अब यह भी इसलिए भी हुआ कि लोगों ने दूआ मांगना ही छोड़ दिया जो कुछ करना है कि इमाम साहब करेंगे वो ही मांगेंगे बस इमाम साहब से दूआ करो लोग और आदर तैसी हो गए कि लोग हर नमास के पाद दूआ हर नमाज के बाद दुआ और वही जो है रेटे रेटाये जुमले और वेड़े गए और उदर से बचालो गए रब्बना आते ना फिद्धनी आमी नामी नामी चलो और फिर लोग जाते भी नहीं है कि दुआ अजकार नहीं बढ़ रहे हैं सुननत नहीं बढ़ रहे हैं पर दुआ और वो आज ये बन गया तो इस तरह से और ये तो ये कि आजी जी फिर उनके अंदर आजी जी नहीं होती है आप दूसरे नहीं से करवाएंगे उनके अंदर आजी जी नहीं होगी आजी जी से पो चुपके चुपके से वो जो फिर हूफिया तरीकर से हूफिया दूआ मांगे अब ये जो दूआएं इतनी दूआएं के जो इतने बड़े-बड़े इस्तिमों में और सब के अंदर दूआएं हो रही है कबिस्तान के अंदर आजकल जो जितना जादा लंबी-लंबी दुआ करता है कबरिस्तान में दफन करने के बाद में मुर्दे के लिए जो जितनी अच्छी दुआ करता है तो जाद उसका नजराना पड़ता है तो इसकी वज़े से दुआएं बढ़ती जा रही लोग परिशान होने लग गए तो आपको रिष्टेदार था उसके लिए दुआ करने के लिए दुआएं जाज मांगी जाती है